Hello everyone, welcome to Abhi tutorials. आज हम लोग nokia के नई फ़ोन nokia 7.2 के बारे में बात करेंगे। nokia की इस नई फ़ोन की सारी information जो है मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, सारी कॉन्फ़िगरेशन डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, तो वीडियो को देखते रहें। Let's begin. अगर हम लोग nokia की 7.2 के डिज़ाइन की बात करें तो ये पहली बार तीन कलर्स में आता है, charcoal, sand green and ice. अगर आप इसकी साइज़ को देखें तो ये लंबाई में ये 159 mm की है, इसकी जो चौड़ाई है वो 75 mm की है और इस smartphone की जो मोटाई है वो 8 mm की है। अगर इस smartphone के वेट की बात करें तो ये सिर्फ 180 ग्राम्स का है, मतलब काफ़ी लाइट वेट है। प्लस इस smartphone में जो ग्लास प्रोटेक्शन जो दिया गया है वो 2.5D का कॉर्निंग ग्लास, गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा। nokia 7.2 के परफॉर्मेंस की बात करें तो पहले बात देखिए, इस smartphone में जो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो सिस्टम एंड्रॉयड 106 का है। कहने का मतलब ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये nokia 7.2 का अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है। प्लस इसमें जो आपको रैम मिलेगा वो फोर जी बी वेरिएंट मिलेगा और एक सिक्स जी बी वेरिएंट मिलेगा। तो ये डिपेंड करता है कि आप nokia 7.2 के किस वर्जन को लेंगे। इसके दो अलग अलग वेरिएंट है और एक में एक मॉडल जो आता है वो फोर जी बी रैम के साथ आता है, दूसरा जो है सिक्स जी बी रैम के साथ आता है। लेकिन दोनों वेरिएंट में आपको जो प्रोसेसर है वो सेम मिलेगा, वो है सी पी यू का, क्वालकॉम का सी पी यू मिलेगा आपको स्नैपड्रैगन 660 का। nokia 7.2 के अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो देखिए ये इसका जो केबल टाइप है यूएसबी टाइप सी का है, मतलब टाइप सी केबल से कनेक्ट होगा, लेकिन स्पीड जो रहेगा वो यूएसबी 2.0 का स्पीड आपको इसमें मिलेगा। सिम कार्ड की अगर बात करें तो ये डुअल सिम सपोर्टेड है और दोनों सिम में नैनो सिम फिट हो जाएगा। सेंसर्स की अगर बात करें तो इसमें आपको एम्बिएंट का लाइट सेंसर मिलेगा, R G B sensor, proximity sensor, accelerometer, e compass and gyroscope. तो ये सारे सेंसर्स आपको इस smartphone में मिलेंगे। एन एफ सी शायद आपको नहीं मिलेगा। जो इंडियन वर्जन जो आएगा, जो इंडियन इंडिया में जो ये smartphone जो लॉन्च होगा उसमें एन एफ सी नहीं है, लेकिन बाहर कंट्री में जो ये smartphone लॉन्च होगा उसमें एन एफ सी इंक्लूडेड रहेगा। उसके बाद अगर आप देखिए तो गूगल असिस्टेंट का आपको एक बटन भी इसमें देखने को, कनेक्टिविटी देख, बटन देखने को मिलेगा। अगर हम लोग nokia 7.2 के कैमरा की बात कर ले तो देखिए इस smartphone में जो पीछे जो कैमरा है वो तीन कैमरा आपको देखने को मिलेगा, प्लस एक एलईडी फ्लैश लाइट आपको देखने को मिलेगा। जिस तरह फोटो में देख सकते हैं कि जो राइट हैंड साइड जो कॉर्नर में जो है वो एलईडी फ्लैश लाइट है और बाकी तीन कैमरास हैं। तो तीन कैमरा के फंक्शंस क्या क्या है? वेल, पहला जो कैमरा होगा 48 मेगापिक्सल का क्वाड पिक्सल कैमरा होगा, ये मेन कैमरा होगा इस smartphone का पीछे बैक साइड में। उसके बाद जो दूसरा कैमरा है वो डेप्थ सेंसर कैमरा होगा जो 5 मेगापिक्सल का होगा, और तीसरा जो कैमरा है वो अल्ट्रा वाइड लेंस वाला कैमरा होगा जो 8 मेगापिक्सल का होगा। अगर आप उसी तरह smartphone के आगे के कैमरा या फ्रंट फेसिंग कैमरा या सेल्फी कैमरा की बात करें तो वो 20 मेगापिक्सल का होगा, ये भी क्वाड पिक्सल होगा। और इस दोनों कैमरे में जो ऑप्टिक्स का इस्तेमाल किया गया वो ज़ीस ऑप्टिक्स का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है।
nokia 7.2 की अगर बैटरी की बात करें तो देखिए इसमें आपको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो बैटरी कैपेसिटी जो मिलेगा वो 35 मिली एम्पेयर का मिलेगा और जो चार्जिंग स्पीड आपको देखने को मिलेगा बैटरी का, जो चार्जिंग वोल्ट जो है फाइव वोल्ट टू एम्पेयर का कंपेटेबल है। तो कहने का मतलब ये है कि जो बैटरी जो है उसकी जो कैपेसिटी है वो यहाँ थोड़ी कम है। उसी तरह अगर हम लोग nokia 7.2 के स्टोरेज की बात करें तो देखिए आपको जब ये smartphone खरीदेंगे तो इसमें आपको जो इंटरनल स्टोरेज जो मिलेगा वो सिक्सटी फोर जी बी का मिलेगा। भले आप six G B variant RAM वाला खरीदें या फोर जी बी रैम वेरिएंट वाला खरीदें, लेकिन आपको इंटरनल स्टोरेज जो वो सिक्सटी फोर जी बी मिलेगा। लेकिन इसमें जो micro S D card slot रहेगा उसके ज़रिए आप इस स्टोरेज को अपग्रेड कर सकते हैं या फिर इसको एक्सपेंड कर सकते हैं up to five hundred twelve G B. तो जो माइक्रो एस डी कार्ड रहेगा उसमें आप maximum five hundred twelve G B का कोई भी माइक्रो एस डी कार्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए यहाँ nokia 7.2 का जो डिस्प्ले जो है वो 6.3 इंचेस साइज़ में आएगा, तो उसका जो डिस्प्ले साइज़ होगा वो 6.3 इंचेस का होगा और ये प्योर डिस्प्ले technology के साथ मिलेगा। लेकिन ये प्योर डिस्प्ले जो है ये एफ एच डी प्लस है। आपने फुल हाई डेफिनेशन के बारे में सुना होगा जिसका मोस्टली जो रेजोल्यूशन होता है वो nineteen twenty into one zero eight zero P होता है। ये एफ ये हाई डेफिनेशन जो फुल हाई डेफिनेशन का रेजोल्यूशन होता है। लेकिन एफ एच डी प्लस क्या है, इसका रेजोल्यूशन जो है वो है twenty twenty into one zero eight zero P का रेजोल्यूशन। तो इसका एक्चुअली रेजोल्यूशन बहुत ही अच्छा है कंपेयर टू एक हाई डेफिनेशन, एक फुल हाई डेफिनेशन किसी भी मॉनिटर या किसी भी रेजोल्यूशन से। तो ये रेजोल्यूशन में एक नॉर्मल हाई डेफिनेशन से ज़्यादा है, इसीलिए इसमें आपको जो पिक्चर क्लैरिटी जो होगी, जो स्क्रीन क्लैरिटी होगी वो बहुत ही बेटर एंड बहुत ही अच्छा मिलेगा। अगर हम nokia 7.2 की अगर हम ऑडियो की बात करें तो देखिए इसमें आपको हेडफोन जैक मिलेगा जो सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है। थ्री पॉइंट फाइव एमएम का हेडफोन जैक आपको मिलेगा। प्लस इसमें जो ऑडियो इंजीनियरिंग जो यूज़ किया गया है वो क्वालकॉम का ये एप्टेक्स ऑडियो को इस्तेमाल किया गया है। इसमें एफएम रेडियो तो है जो नॉर्मल है, लेकिन इसमें दो माइक्रोफोन दिया गया है ताकि स्पेशल सराउंड साउंड को कैप्चर कर सके। देखिए नॉर्मली क्या होता है कि हमारे smartphone में जो माइक्रोफोन होता है ना, वो माइक्रोफोन क्या करता है, किसी एक डायरेक्शन के साउंड को कैप्चर करता है। तो अगर साउंड का अगर साउंड किसी एक डायरेक्शन से आ रही है या किसी एक आप कह सकते हैं एक जगह से आ रही है तो उसी साउंड को कैप्चर करता है। लेकिन यहाँ दो माइक्रोफोन इसलिए दिया गया है कि साउंड चाहे वन डायरेक्शन हो या फिर पूरे डायरेक्शन से हो, वो सारे डायरेक्शन से आपके आजू बाजू के सारे साउंड को वो कैप्चर कर सकता है। तो स्पेशली ये दो माइक्रोफोन देने का कारण यही है कि ये पूरे आपके आजू बाजू पूरे सराउंड साउंड को ये कैप्चर एक तरह से अच्छी तरह कर सकता है कंपेयर टू अदर smartphone जिसमें एक माइक्रोफोन होता है और वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन के साउंड को कैप्चर कर सकता है। अगर हम nokia 7.2 के नेटवर्क कनेक्टिविटी की बात करें तो देखिए ये एक सिंपल जैसे कोई भी smartphone में जो फोर जी कनेक्टिविटी होता है वो सारे फोर जी कनेक्शन फोर जी कनेक्टिविटी आपको इस smartphone में भी देखने को मिलेगा। ये एक फोर जी फ़ोन है, तो आप ये मत एक्सपेक्ट करिएगा कि ये फाइव जी फ़ोन है या फाइव जी डिवाइस है, एक फोर जी डिवाइस है तो इसमें फोर जी कनेक्शन के रिलेटेड सारे कनेक्शन आपको देखने को मिलेंगे। एक पॉजिटिव चीज़ ये है कि इसमें ब्लूटूथ का फाइव पॉइंट ओ वर्जन जो है वो मौजूद है।
तो इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी में बहुत ही आसान होने वाला है एंड आपको एक अच्छा कनेक्शन ब्लूटूथ के साथ मिलने वाला है। प्लस जीपीएस जो है वही G P S golden class B D S Galileo का जीपीएस है। तो इसमें अगेन डुअल जीपीएस नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन आपको यहाँ पर नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी में एंड जीपीएस भी आपको इसमें देखिएगा तो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। तो आइए देखते हैं, देखिए nokia 7.2 के अगर आप डिवाइस को खरीदते हैं तो आपको उसका बॉक्स में क्या क्या मिलेगा। सबसे पहले तो आपको nokia 7.2 का डिवाइस आपको मिलेगा, वो smartphone आपको मिलेगा। उसके बाद आपको क्विक स्टार्ट गाइड मिलेगा। जो क्विक स्टार्ट गाइड है उसको आप पढ़ के आप इसको ऑपरेट करना सीख सकते हैं नॉर्मली। ये उन लोग के लिए जिन्हें ज़रा भी information नहीं है। उसके बाद आपको U S B type C cable मिलेगा जिससे आप चार्ज भी कर सकते हैं और कंप्यूटर से कनेक्ट भी कर सकते हैं। फिर आपको चार्जर मिलेगा, उसके बाद हेडसेट मिलेगा, उसके बाद सिम ट्रे टूल मिलेगा। तो यही सारी एक बेसिक चीज़ें आपको इस बॉक्स में मिलेगी अगर आप smartphone डिवाइस अगर परचेस करते हैं। तो देखिए nokia 7.2 के इस smartphone के बारे में सारी information मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, good bye.